लास्ट मॉड्यूल में मैंने आपसे ये कहा था कि आपने वेका का क्लासीफायर को रन करना है और फिर इसके रिजल्ट्स को देखना है। उम्मीद है कि आपने वो रिजल्ट्स कुछ चला के देखे होंगे और देखा होगा कि वो रिजल्ट्स किस फॉर्म में जनरेट होते हैं। अब उन रिजल्ट्स की कुछ डिस्कशन देखते हैं कि उनको कैसे जनरेट करना है और फिर अंडरस्टैंड कैसे करना है। ये विंडो आप पहले भी देख चुके हैं जिसके अंदर आपने क्लासीफाई पे क्लिक किया और ये आपके पास डिफरेंट ऑप्शन हैं और ये आपके पास आउटपुट विंडो है। अब होता क्या है, आपने यहाँ पे जैसे सेलेक्ट किया किसी भी डाटा को, अब आपके पास ये जो है मोर ऑप्शंस में जब मैंने क्लिक किया था, जैसे लास्ट में मैंने यहाँ पे एरो दिखाया, तो ये मोर ऑप्शंस जो हैं आपके पास कुछ इस तरह की हैं जिसमें output model, output per class statues and ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, जिसमें एक इंपॉर्टेंट है कंफ्यूजन मैट्रिक्स की, स्टोर्ड प्रेडिक्शन फॉर विजुअलाइजेशन और ये इन्फॉर्मेशन। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है कि ये टेस्ट ऑप्शन जो हैं ये जब हम रन करेंगे इसको स्टार्ट दबा के, तो ये इन्फॉर्मेशन हमें नज़र आएगी कि जो आउटपुट है वो मॉडल की क्या आउटपुट है, पर क्लास स्टैट्स क्या है, आउटपुट कंफ्यूजन मैट्रिक्स क्या है, और फिर प्रेडिक्शन फॉर विजुअलाइजेशन को हम स्टोर कर रहे होंगे। आपने याद रखना है और इसको देखना भी है हमने कि अभी ये कैसे नज़र आती है। इसको हमने कॉस्ट सेंसिटिव इवैल्यूएशन को हमने दिखाया, लेकिन हम इसे रिपीट नहीं कर रहे। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ वो है क्या कि अगर हम डाटा को स्प्लिट करने परसेंटेज स्प्लिट में, जैसे मैंने यहाँ पे 66% किया, इसका मतलब ये है कि ट्रेनिंग का जो हमारा डाटा है वो 66% है और बाकी जो 34% है वो टेस्टिंग का डाटा होगा। मूविंग ऑन, हमने अपना क्लासीफाई का बटन दबाया, चूज़ किया हुआ जे फोर्टी एट और इसको हमने क्लिक किया और यहाँ पे हमने ये स्टार्ट का बटन प्रेस कर दिया और ये हमारे पास जो है रिजल्ट्स रन होना शुरू हुए। अब हुआ क्या, इसके स्टेप्स हमारे पास क्या चले। जब हमने इसे क्लिक किया तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो रन के बारे में होगी और ये स्पेसिफिक टू आवर डाटा है और डाटा इस वक्त किस फॉर्म में, A R F F file की फॉर्म में मौजूद है। अब हो क्या रहा है, लॉजिकली क्या होना चाहिए, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे आना चाहिए कि what is our scheme. Scheme है वेका डॉट क्लासीफायर और जे फोर्टी एट। रिलेशन क्या है, क्लास का नाम आयरस, इंस्टेंसेज हैं उसमें कितनी रोज थी 150, एट्रीब्यूट्स कितने थे 5, sepal width, petal length, petal width और क्लास। टेस्ट मोड क्या है, स्प्लिट 66% ट्रेन और रिमाइंडर टेस्ट। वेरी गुड। ये सारी जो है आपकी क्या चीज़ है, इनपुट। एग्रीड। अब आपने क्या करना है, अब आपने ये करना है कि अब आप चाह रहे हैं जो हमारा असल मकसद था to find out the result data, कि आपके पास रिजल्ट किस फॉर्म में आ रहा है और वो कैसे आएगा। आपने ये जो विंडो है ये वाली जो आपके पास स्क्रॉल बार है इसको नीचे की तरफ मूव करना है, तो जो रिजल्ट है वो इस जगह पे छुपा हुआ है। वो कैसे, वो ये है। अब वो रिजल्ट क्या है बेसिकली, सबसे पहले ये बताएगा कि आपने जो मॉडल बनाया उसको टाइम कितना लगा। जैसे इस केस में 0.24 सेकंड्स लगे हैं आपके पास ये जो आयरस का डाटा सेट है उसे क्लासीफाई करने में। उसके बाद है इवेल्युएशन ऑन स्प्लिट टेस्ट, इसको मैं पहले रब करता हूँ, मैं अब इस पार्ट पे हूँ, इवेल्युएशन ऑन टेस्ट स्प्लिट।
इसमें वो क्या बता रहा है? वो ये बता रहा है करेक्टली क्लासिफाइड इंस्टेंसेस, उसने कहा जी 49 और इसकी परसेंटेज बनी छियानवे, नाइन्टी सिक्स। इनकरेक्टली क्लासिफाइड इंस्टेंसेस वो हैं दो, यानी कि टोटल इक्यावन इंस्टेंसेस थे, उनमें से 49 जो है वो सही हुए, दो जो है वो मिस क्लासीफाई हो गए। और इसी तरह बाकी फिर information for that evaluation test from की गई है जिसको आप देख सकते हैं। अच्छा, ये हमारे पास था रिजल्ट्स ऑफ आवर, जैसे हमने एक्सप्लेन किया था कि हमारे पास क्या क्या चीज़ें आएंगी, ये हमारे पास था results of our evaluation method, जो हमने मेथड इवेल्युएट किया है, जो रिजल्ट्स हम जनरेट कर रहे हैं उसके रिजल्ट्स हैं। अब आ जाते हैं डिटेल में एक्यूरेसी ऑफ इंडिविजुअल क्लासेस। इससे मुराद क्या है? जैसे आपको याद होगा आयरस क्लास के अंदर या आयरस के रिलेशन में तीन क्लासेस थी, आयरस सेटोसा, आयरस वेर्सिकलर और आयरस वर्जीनिशिया। अब ये जो तीन क्लासेस हैं इनकी इंडिविजुअल एक्यूरेसी जो है वो बताई गई है। जैसे जो सेटोसा है उसकी ट्रू पॉजिटिव रेट वन है, वेर्सिकलर का भी वन है, लेकिन जो वर्जिनिका है उसकी zero point eight two eight two है। False positive rate, precision, recall, F measure, ये सब इंडिविजुअल क्लासेस के बताए गए हैं। यानी कि कोई भी रिलेशन, जैसे आयरस का रिलेशन था उसके अंदर जो तीन इंडिविजुअल क्लासेस थी उन सब की इंडिविजुअल एक्यूरेसी बताई गई है। ये भी ठीक हो गया। फाइनली सबसे लास्ट चीज़ जो है वो है कन्फ्यूजन मैट्रिक्स। अब ये कन्फ्यूजन मैट्रिक्स क्या है और ये यहाँ पे क्या शो कर रही है? सबसे पहली चीज़ कन्फ्यूजन मैट्रिक्स हमें क्या बताती है? कन्फ्यूजन मैट्रिक्स ये बताती है कि जो हमारी क्लासेस हैं उनमें आपस में क्या कन्फ्यूजन है। जैसे लेट्स से कि कौन से ऐसे इंस्टेंसेस हैं जो आयरस सिटोसा के थे लेकिन हमारे एल्गोरिथम ने उन्हें वेर्सी कलर में किया, कौन से ऐसे इंस्टेंसेस थे जो आयरस वेर्सी कलर के थे और हमारी क्लासीफायर ने उन्हें वर्जिनिका में किया। तो इसको यहाँ पे हम अगर देखें तो यहाँ से हमें पता ये लगता है कि ये पंद्रह, उन्नीस और ये पंद्रह, ये सारे सही हैं, ये सिर्फ दो के अंदर कन्फ्यूजन है कि जो होने सी में चाहिए थे लेकिन उन्हें वो बी रीड करा, यानी कि आयरस वर्जिनिका होने चाहिए थे पर हमारा क्लासीफायर उन्हें वर्सी कलर में लेके जा रहा है। तो अब ये चीज़ हमें कन्फ्यूजन मैट्रिक्स बता रही है। तो इस तरह से हम किसी भी क्लासीफायर के रिजल्ट को अंडरस्टैंड करते हैं based on our A R F file जिसको हम लोड करते हैं जी यू आई में, और फिर उस पर क्लासीफायर रन करने के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि हमारी एक्यूरेसीज क्या हैं, कन्फ्यूजन मैट्रिसेस क्या हैं, हमारी प्रिसीजन क्या है, ट्रू पॉजिटिव रेट क्या है, एफ मेजर क्या है, हमारे पास करेक्टली आइडेंटिफाइड क्लासीफायर्स कितने हैं, कैपा स्टैटिस्टिक्स क्या है, और मुख्तलिफ इस तरह के हम मेजर्स को लेकर डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा हमारा क्लासीफायर जो है रिजल्ट क्या दे रहा है। अब यहाँ पे एक एडिशन है, वो क्या, जो अगेन मैं आप लोगों के ज़िम्मे लगाऊंगा, आपने देखना है। ये जो हमने रिजल्ट शो किया this is only for J forty eight classifier. अब क्वेश्चन ये कि क्या हमारे पास सिर्फ एक ही क्लासीफायर है? आंसर इज नो। हमने अभी देखा था कि हमारे पास रफली एट कैटेगरीज थी क्लासीफायर्स की और उनमें फिर अबंडेंस ऑफ क्लासीफायर्स थे। तो अब आपने ये देखना है कि इसी डाटा के ऊपर मुख्तलिफ क्लासीफायर्स लगाने और फिर एक चार्ट शीट प्रोड्यूस करनी है इस कंफ्यूजन मैट्रिक्स की और इस रिजल्ट्स की, और ये डिसाइड करना है कि इनमें से इस डाटा सेट पे बेस्ट क्लासीफायर कौन सा है। ये आपकी एक असाइनमेंट है जो आपने अपने टाइम में करनी है ताकि आपको ग्रिप हो जाए कि क्लासीफायर रन कैसे करते हैं और उनकी जनरेटेड रिजल्ट्स कैसे फोरसी करते हैं, अंडरस्टैंड कैसे करते हैं।